नमस्ते दोस्तों, आज इस video में मैं आपको invisible zip blouse के साइड में किस तरह से अटैच करते हैं उसके टिप्स देने वाली हूँ। इसे अटैच करना बहुत ही आसान है। यहाँ मैं अपने लॉन्ग ब्लाउज़ में side zip अटैच करूँगी, तो उसके लिए मैंने ये 15 इंचेस लंबी ज़िप ली है। आप जिस भी ब्लाउज़, कुर्ती या लॉन्ग फ्रॉक में साइड में अगर ज़िप अटैच करना चाहते हैं तो उसमें शोल्डर लाइन आपको बाद में सिलाई करनी है। अब देखिए, इस इनविजिबल ज़िप को अटैच करने के लिए हमें ये मशीन में हाफ फुट यूज़ करना है। देखिए, ये दो अलग अलग साइड्स के लिए आते हैं। आप राइट ही हैं तो उस हिसाब से जो भी आपको कंफर्टेबल लगता है वो यूज़ करें, अगर आप लेफ्ट ही हैं तो उस हिसाब से यूज़ करें। अब देखिए, इस इनविजिबल ज़िप को अटैच करने के लिए हमें ये दो ऑल पिन्स की भी ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ मैंने अपने ब्लाउज़ पर मार्जिन के हिसाब से यहाँ दोनों साइड मार्क कर लिया है। अब बैक और फ्रंट को हमें इस तरह से आमने सामने रखना है। यहाँ नीचे की तरफ मैं करीब 1 इंच का चाक बनाऊंगी, तो उसे छोड़ते हुए फिर मुझे इस ज़िप को अटैच करना है। देखिए, ज़िप को बिल्कुल सीधा रखें और इस तरह एक ट्विस्ट दे के यहाँ ऑल पिन से फिक्स कर लें जहाँ पे आपने मार्क किया है। अब दूसरी साइड भी हम सेम इसी तरह करेंगे। ध्यान रखना है कि दोनों ऊपर से आर्म होल बिल्कुल परफेक्ट होने चाहिए और ज़िप को भी आपको बिल्कुल सीधा रखना है। अब देखिए, दोनों साइड मैंने ऑल पिन से इसे फिक्स कर लिया है। मशीन में भी मैंने यहाँ हाफ फुट फिक्स कर लिया है। अब जिस भी साइड आपको कंफर्टेबल लगता है उस हिसाब से आप मशीन में इस हाफ फुट का यूज़ करें। अब देखिए, जो हमने मार्किंग की है बिल्कुल उसके ऊपर हमें इस ज़िप को सेट करना है और उसे दोनों हाथों से पकड़ के और यहाँ पर बिल्कुल किनारे पर हम सिलाई करेंगे। यहाँ ज़िप को आप एक हाथ से खोलते जाएं और बिल्कुल किनारे पर सिलाई करें। ऊपर की तरफ मैंने 2 इंच छोड़ा है, वो मैं स्लीव्स अटैच करूंगी तो उसके साथ हम बंद कर देंगे। देखिए, यहाँ मैंने 2 इंच तक छोड़ा है तो सामने वाले साइड भी हमें 2 इंच तक छोड़ देना है।
अब यहाँ दूसरी साइड भी हम सेम इसी तरह बिल्कुल किनारी पर स्टिच करेंगे। देखिए एक हाथ से आप ज़िप को इस तरह खोलते जाएं क्योंकि ये थोड़ी सी फोल्डेड होती है। यहाँ से हम एंडिंग पॉइंट पर इस तरह से फोल्ड करके और इसे कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर एक और सिलाई करके और इसे फिक्स कर लें। देखिए इनविजिबल जिप अटैच हो चुकी है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे ये टिप्स पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें। Thank you watching for this video.